हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज अपने किचन बनाने जा रही हूँ पनीर टिक्का बहुत ही आसान तरीके से। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से 250 ग्राम paneer ले लिया, उस तरह से इसके मोटे मोटे थोड़े से और बड़े पीसेस कट कर लिए हैं। मोटे पीसेस इसलिए कट किए हैं कि ये टूटेंगे नहीं आसानी से। और यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं। मैंने यहाँ पर प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और गाजर ले ली हैं। आप अपने मनपसंद की कोई भी सब्जियाँ ले सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इसे पेटल फॉर्म में कट कर लिया है। टमाटर के बीज और शिमला मिर्च के बीज निकाल दें। तो चलिए चलते आगे के प्रोसेस में। तो कुछ यहाँ पर मैंने मसाले भी लिए हैं, जैसे कि मैंने थोड़ा सा एक चम्मच नमक, थोड़े से कलर के लिए फूड कलर, एक चम्मच लाल मिर्च और ये थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी हल्दी और जीरा और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर लिया है। और बाइंडिंग के लिए मैंने यहाँ पर बेसन का यूज़ कर रही हूँ। और मैंने इस तरह से जो दही ली है उस तरह से छन्नी में डाल दी है, क्योंकि हमारी जो दही होनी चाहिए बिल्कुल गाढ़ी होनी चाहिए। हंकट का यूज़ करें, अगर आपके पास हंकट नहीं है तो आप भी इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। इस तरह से छन्नी में रख लें। अब जो हमारा ये मसाला था इसमें मैंने गरम तेल डाल दिया है। यही हमारे जो बैटर है उसकी जान है, इसलिए गरम तेल में को डालें, इसमें अच्छे से मिक्स कर दें अपने मसाले में। तो दही, हल्दी और जो भी मसाले मैंने आपको दिखाए तो सब मिक्स करके उसमें गरम तेल मैंने डाल दिया है। और इसमें जो बाकी की सब्जियाँ जो हमने जितनी भी आपको कट करके दिखाई थी सब सब्जियाँ, और यहाँ पर मैंने कुछ लहसुन भी ग्रेट कर लिए थे, आप चाहे तो डाल सकते हैं लहसुन भी यहाँ पर थोड़ा सा, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। सब चीज़ों को अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर दें और फिर मैं इसमें paneer डाल दूँगी। आप कलर के लिए चाहे तो लाल मिर्च की जगह कश्मीरी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, कलर को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा देखने में कलर से अच्छा आता है इसलिए मैं कलर का यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने paneer के पीसेस को भी डाल दिया है। सब चीज़ों को हम बिल्कुल हल्के हाथ से मैरिनेट करेंगे क्योंकि paneer बहुत सॉफ्ट होते हैं तो वो टूट जाएंगे। मैरिनेशन को भी बहुत ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, बस 10-15 मिनट के लिए रखें। इस तरह से हमारे जो सारे मैरिनेशन का मसाला बनकर रेडी है। तो आप चाहे तो इस तरह के स्क्वायर में भी लगा सकते हैं या फिर इस तरह से जो लकड़ी के स्क्वायर आते हैं इसमें भी लगा सकते हैं। आपके पास जो हो आप उन चीज़ों का यूज़ करें। तो इस तरह से मैं लकड़ी के स्क्वायर में आपको लगा के दिखा देती हूँ कि मैं किस तरह से लगाना है। सबसे पहले कोई हार्ड चीज़ लगाए तो मैंने पीछे सबसे पहले प्याज लगा दिया, फिर इस तरह से टमाटर, जो भी हम सब्जियाँ यूज़ कर रहे हैं अपनी मनपसंद की सब्जियाँ यूज़ कर सकते हैं इसमें। आप चाहें तो जो शिमला मिर्च है लाल और पीली उनका भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे देखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो आपके पास जो सब्जियाँ हों उन चीज़ों का यूज़ करें। इस तरह से मैं इस तरह से प्याज, टमाटर और सब चीज़ों को एक एक करके स्क्वायर में लगा रही हूँ।
तो बहुत ही आसानी से, बहुत कम मसालों के साथ, बहुत ही झटपट से हमारा ये पनीर टिक्का बनकर तैयार हो जाता है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो इस तरह से आपके घर में भी अगर कोई गेस्ट आ रहे हों तो आप भी आसानी से झटपट से इस तरह से स्टार्टर्स में पनीर टिक्का बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में और बहुत ही जल्दी से भी बन जाते हैं। तो इस तरह से सारे स्क्वेयर्स को बना लिया मैंने। ये देखिए कितनी जल्दी से बन गया और कितने अच्छे लग रहे हैं। चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पर ग्रिल पैन का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल तवे का भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसे ग्रिल पैन पे ही यूज़ करूँगी, फिर इसके बाद मैं इस तरह के जो स्टैंड होता है उस पर इसे ग्रिल करूँगी, जिससे कि बिल्कुल तंदूरी वाला फ्लेवर आएगा। तो मैंने यहाँ पर ग्रिल पैन ले लिया, आप चाहे तो नॉर्मल पैन ले सकते हैं। हल्का सा बिल्कुल तेल लगा दें, बहुत ज़्यादा तेल ना लगाएँ, बस हमें ग्रिल पैन में तेल लगा कर बिल्कुल लो फ्लेम पर, फ्लेम को बिल्कुल हमें लो रखना है। लो फ्लेम पे जो हमने स्क्वेयर बनाए थे ना उसे एक एक करके इसमें रख देंगे। तो इस तरह से लो फ्लेम पर तेल लगाने के बाद मैं सारे एक एक करके सारे स्क्वेयर को रख देती हूँ। बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। बिल्कुल आप भी इस तरह से restaurantstyle घर पर पनीर टिक्का बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो आप भी प्लीज़ मेरी रेसिपी को फॉलो कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह से मैं स्क्वेयर लगा रही हूँ। मेरे स्क्वेयर थोड़े से बड़े हैं तो इस तरह से मुझे थोड़ी सी दिक्कत भी हो रही है इसे पलटने में। तो तेल बहुत ज़्यादा ना डालें, आप चाहे तो तेल की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे स्क्वेयर को लगा दिया है। मैंने ऊपर से भी हल्का सा बिल्कुल ऑयल लगा दिया। जब हम इसे इसकी साइड को चेंज करेंगे तो वो सारे साइड से अच्छे से ये सिक जाएँगे। बहुत ही अच्छा इस पर कलर भी आ जाएगा और इनका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब लगता है। तो इस तरह से मुझे पलटने में दिक्कत हो रही थी तो मैंने थोड़े स्क्वेयर्स को हटा के सिर्फ तीन ही स्क्वेयर्स को यहाँ पर रख दिया है। ये देखिए कितना बढ़िया इस पर कलर आया है ना, ये बहुत ही झटपट से बन जाते हैं। इस तरह से हमें लो फ्लेम पर इसे सात से आठ मिनट के लिए एक साइड पर रख के फिर हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। तो लगभग दस से बारह मिनट में हमारे जो है पनीर टिक्का अच्छे से ग्रिल हो जाएँगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप चाहें तो बिना स्क्वायर के भी सिर्फ ऐसे भी रख सकते हैं, फिर लास्ट में स्क्वायर लगा लें, आपको जैसे कंफर्टेबल आप उस तरह से बनाएँ। लेकिन इस तरह से बहुत ही डिलीशियस से लगते हैं। इस तरह से मैंने एक बैच को फ्राई कर लिया, मैं दूसरे बैच को फ्राई कर रही हूँ। मैंने एक बार तीन स्क्वायर, फिर उसके बाद फिर तीन स्क्वायर लगाकर सबको अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से ग्रिल कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितने लाजवाब लग रहे हैं, बहुत ही डिलीशियस से भी बने हैं और बहुत ही क्विक और बहुत ही ईजी रेसिपी है और ना ही कोई स्पेशल मसाले चाहिए। अब मैंने जो आपको ये दिखाया था ना ग्रिल पैन के बाद ये इस तरह का जो होता है, इस तरह से आप तवे पर रख सकते हैं। इससे बिल्कुल तंदूर वाला फ्लेवर आएगा। आप चाहे तो डायरेक्ट गैस पर भी इसे सेक सकते हैं, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप इस तरह से आपने देखा कि मैंने बिना अवन के बहुत ही आसानी से घर पर ही तंदूरी पनीर टिक्का बहुत ही आसानी से बना लिया। मैंने इसके साथ हरी चटनी और कुछ प्याज रखा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से हमारे गर्मा गर्म पनीर टिक्का बनकर तैयार हैं। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपना फीडबैक ज़रूर दें। मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इस तरह से मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद हो तो आप थोड़ा सा नींबू भी डाल सकते हैं। इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ, ये बहुत ही लाजवाब बना है। मैंने इस तरह से इसे सॉस में और प्याज के साथ खाएँ। तो इस तरह से आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का मेरी वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching, bye bye.